नमस्कार दोस्तों, ग्रोथ एजुकेशन पॉइंट में आप सभी का स्वागत है, आज हम एजुकेशन से रिलेटेड एसाइमेंट के बारे में चर्चा करेंगे हैं, देखा जाये तो जायतर डिस्टेंस एजुकेशन से पढ़ रहे सभी विद्यार्थियों को एसाइमेंट क जर्ड़त होती है, आएज देखते हैं कि एसाइमेंट जमा करने से क्या फायदा है, दोस्तों एन आई ओएस हैनि कि नेशनल इस्टिटूट ऑफ ओपन स्कूलिंग, इसको ओपन स्कूल भी कहते हैं, इसमें दस्वी और बार्वी होती है, और दस्वी और बार्वी जो कर र होते हैं, सभी को एसाइमेंट जमा कराने होते हैं, और इगनु जो कि इसके बाद, बार्वी के बाद, बीए, बीकॉम, यनि कि ट्वेल के बाद का जो कोर्स होता है, वो इगनु से कर सकते हैं, तो इगनु में जो पढ़ रहे हैं सभी विदार्दी, उसको एसाइमेंट जम में कितने मार्क्स मिलते हैं दोस्तों एन यह में कि 20% का मार्क्स मिलता है जो आपके मार्क्सीट में एड होके आएगा लाइप माक शीट की बात करें माक शीट में कॉलम होता है ये खूरी का हो गया जा ऑजिए प्रैक्टिकल का हो गया और ये टीए में गाउया तो हमान लोग थेओरी में आया 5 प्राक्टिकल में आया 2 और टीए में में आया 3 , तो यह जो टोटल मांक से 10 हो जाएगा इस प्रकास मांक सिर्ट में अगया घ्र कि सब्सक्राइब कि जिसमें प्रेक्टिकल न हो कि हिंदी इसमें प्रेक्टिकल नहीं है यह एक्षो नमबर का उता है एक्षो का तो एक सो का बीज पर्शेंट आपका 20 नम्मर का यह वीज नम्मर का आपका एसाइमेंट हो गया हिंदी इंग्लिज जिसमें की प्रेक्टिकल नहीं और जिसमें प्रेक्टिकल है सपोज करो कि साइन्स साइन्स में प्रैक्टिकल है 15 नम्मर का तो एक सो में 15 गटा दो पचासी नम्मर वला इसका 20 प्रशंट यान की 17 नम्मर तो इसका टोटल जो एसाइमेंट का नम्मर हो 17 और इगनु की बात करें तो इगनु में 30 प्रशंट वेटेज मिलता है थोरी प्रपर का मालो कि सो नम्मर का अगर थोरी है उसमें उसमें से 30 प्रशंट वेटेज मिलेगा दोस्तों ग्रोथ एजुपिशन कोईंट आपके ये में बनाने में मदद करता है जैसे एसाइमेंट कौन सी पेज में बनानी होगी टीये में की बुप नहीं मिली है तो क्या करें एसाइमेंट के आंसर कैसे लिए एसाइमेंट कहां जमा कराना है एसाइमेंट कब तक जमा कराना है इसकी लाज डेट क्या है नहीं जमा कराने से क्या होगा क्या एसाइमेंट लाज डेट के बाद जमा करा सकते हैं इन सभी प्रस्णों से जूज रहे विद्याती आप हमें कॉल कर सकते हैं आप हुमसे संपर्क कर सकते हैं और हमसे पूछ सकते हैं किसी भी परकार की जानकारी के लिए आप मुझे 9582489391 पर कॉल कर सकते हैं यह वर्ट्षप नमर है अगर आप जो विद्यार्थी जोइन करना चाहते हैं वह जोइन भी कर सकते हैं देखें मैं आपको एक इंपोर्टेंट नोटिपिकेशन सूचना देजें कि एक मही 2017 को एक नोटिपिकेशन आया है जिसमें विद्यार्थी अगर एसाइमेंट जमा नहीं करा सकता है तो उसको पंद्रह सो रुप्या पर सब्जेक्ट लेट इस देना होगा तब उनकी एसाइमेंट जमा होगी और उसको एसाइमेंट का माक्स मिलेगा तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक कोई भी इंफर्मेशन लेने के लिए आप हमसे संपर्ख कर सकते हैं अगर आपको एसाइमेंट बनाने में किसी तरह की प्रोब्लम हो अगर किसी पोस्तों को हदल नहीं कर पाएं अगर आप स्रोलेशन भी लेना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्ख कर सकते हैं हम आल ओवर इंडिया एगनू और एन आएस के एसाइमेंट प्रवाइड करते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप सस्क्राइब किचेगा नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतिजार किचेगा चाहते हैं